Hi hotties, welcome back to reality kitchen by Sujata Taneja. कैसे हो आप? आज हम बनाएंगे braided loaf. दिखने में तो ये फ़िश की तरह लग रहा है, लेकिन एक्चुअली ये फ़िश नहीं है। मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में आपको एक डो बनाना बताया था और एक चिकन की फिलिंग भी बताई थी, उसका लिंक मैं यहाँ शेयर कर रही हूँ। उसी सेम रेसिपी से हमने ये लोफ बनाया है। देखिए बहुत अट्रैक्टिव लगता है, हर एज ग्रुप को बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। किचन प्लेटफॉर्म को डस्ट कर लेते हैं ड्राई फ्लावर से। अब एक बड़ी सी बॉल लेते हैं डो की। अब उसको अच्छे से रोल कर लेते हैं। कोशिश करेंगे oval shape में रोल करेंगे, राउंड नहीं करेंगे। अब हम एक नाइफ़ या पिज़्ज़ा कटर भी ले सकते हैं, मैंने नाइफ़ लिया है। दोनों साइड इस तरह से डायगोनल कट लगाएं। विड्थ अपनी चॉइस के हिसाब से आप डिसाइड कर लीजिएगा। बीच में ऐसे स्पेस छोड़ देना है, छोटे छोटे कट्स लगाने हैं क्योंकि बीच में हमने फिलिंग भरनी है। उस फिलिंग के ऊपर आप, मैंने मोज़रेला चीज़ लिया, आप कोई भी चीज़ ले सकते हो, फिल कर दीजिए। थोड़ा हेल्थ कॉन्शियस हैं हम तो <laughs> चीज़ हम लोग थोड़ा कम फील करेंगे, बच्चे ज़्यादा पसंद करते हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो बहुत सारी चीज़ भरिएगा, कंजूसी मत कीजिएगा, बच्चों को चीज़ बहुत पसंद आती है। इस तरह से इसे लास्ट में जॉइन करके फ़िश की टेल पर आप थोड़े से कट्स लगा दीजिए। एक फ़िश की तरह बन गई है, दिखने में फ़िश लग रही है। अब इसे किचन टॉवल से ढक के ट्वेंटी टू थर्टी मिनट्स के लिए रेस्ट दे दें। इसे हम सेकंड प्रूफिंग कहते हैं। अब मैंने एग वॉश किया है, आप चाहें तो हनी और मिल्क या शुगर और मिल्क का वॉश भी कर सकते हैं। इस एग वॉश से ना कलर बहुत अच्छा आता है। ब्लैक ऑलिव से मैंने फ़िश की आई बना दी है, टेल पर थोड़ी कलौंजी लगा दी है और ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स मैंने स्प्रिंकल कर दिए हैं। अब हम इसको बेक कर लेंगे। टेम्परेचर की डिटेल मैंने दे दी है रेसिपी में। इसे एक वायर रैक पर ट्रांसफ़र कर लीजिए। इमीडिएटली जब ये गरम गरम हो तभी इसको बटर अप्लाई कर दीजिए। अच्छा सा एक ग्लेस आ जाता है बटर अप्लाई करने से। See, it's ready, soft and bouncy and you are good to go. मैं इसे कट करके दिखाती हूँ आपको। वो ब्रेडी टेक्सचर चाहिए हमें क्योंकि हमने सेकंड प्रूफिंग भी दी है इसको कम्प्लीटली। सी कितना अच्छा सा एक ब्रेडी टेक्सचर आया है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। बाय।